नमस्कार दोस्तों, tube guru चैनल का एक नए वीडियो में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो से हम बात करेंगे आप कैसे पैसों का पेड़ को लगा सकते हो, यानी एवरी मंथ सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपए इन्वेस्ट करके कैसे आप 1 करोड़ रुपए तक का वेल्थ को क्रिएट कर सकते हो। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को आप काइंडली लास्ट तक देखिए, क्योंकि हो सकता है कि इस वीडियो को देखने का बाद आपका सोच बदल जाए एंड फ्यूचर में फाइनेंशियल फ्रीडम पाने के लिए आज ही से आप इंपॉर्टेंट स्टेप्स को लेना शुरू कर दो। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, अगर वीडियो को अच्छा लगे तो एक लाइक आप जरूर कर देना, और अगर पहली बार आप हमारे चैनल का वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। तो दोस्तों हमारे हर एक का लाइफ में कुछ ना कुछ ड्रीम्स तो जरूर होते हैं। किसी का ड्रीम्स रहता है अपने लिए एक अच्छा सा घर बनाना, किसी का ड्रीम्स होता है पूरे वर्ल्ड में टूर करना, पूरे वर्ल्ड को अलग अलग जगह को एक्सप्लोर करना, किसी का ड्रीम्स रहता है अपने लिए एक लग्जरी कार को खरीदना, या किसी का ड्रीम्स रहता है अपने बच्चों को एक अच्छा एजुकेशन देना, उनके फ्यूचर को अच्छा बनाना, उनके फ्यूचर को सिक्योर करना। लेकिन ये सारे जो ड्रीम्स है इसे पूरा करने के लिए चाहिए बहुत ज्यादा पैसा, लेकिन हम में से ज्यादातर लोगों का पास इतना पैसा नहीं है। तो ऐसे में आप लोग क्या करते हो ना, मार्केट में जितने भी बहुत सारा शॉर्ट टर्म में पैसा डबल करने का स्कीम्स है, उस सारे स्कीम्स का जो ट्रैप है उसमें फंस जाते हो। एंड ज्यादातर लोगों का साथ क्या होता है ना, कम टाइम में पैसा डबल करने का चक्कर में वो सारा पैसा अपना गवा बैठते हैं, लॉस कर बैठते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो से मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप पैसों का पेड़ को लगा सकते हो। ऐसे में आप सोचेंगे कि आपका सैलरी कम है, आप सोचेंगे कि आपका अकाउंट में ज्यादा पैसा नहीं है, या तो फिर इन्वेस्टिंग का कोई भी आइडिया आपके पास है नहीं, लेकिन फिर भी आप बहुत ही इजीली पैसों का पेड़ को लगा सकते हो। एंड मैं आपको बता दूं कि इसके लिए सिर्फ और सिर्फ आपको दो रूल्स को फॉलो करना है। पहला नंबर रूल्स है पेशेंस। आपके अंदर पेशेंस रहना बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर आप पैसा का पेड़ को लगाना चाहते हो, आप फाइनेंशियल फ्रीडम को पाना चाहते हो। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है, किसी भी हालत में आपको जो है कंसिस्टेंसी बरकरार रखना है खुद पे। तो दोस्तों चलिए आप जान लेते हैं कि आपको स्टार्ट कैसे करना है। तो आपको इन्वेस्टिंग स्टार्ट करना है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान या एसआईपी के थ्रू। एंड एसआईपी के थ्रू आप इन्वेस्ट करेंगे mutual fund में। अब आप सोच रहे हो कि mutual fund के बारे में तो आपको ज्यादा कुछ पता नहीं है, या mutual fund में कैसे आप एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो ये भी आपको पता नहीं है। तो ऑलरेडी हमारे चैनल में दो वीडियोस है, mutual fund क्या है एंड groww app के थ्रू कैसे आपको mutual fund में इन्वेस्ट करना है। तो दोनों ही वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो डिस्क्रिप्शन लिंक में क्लिक करके आप दोनों ही वीडियो को ठीक से देख लीजिए। mutual fund का बारे में जितना भी आपके मन में कंफ्यूजन है सारा क्लियर होने वाला है ये दो वीडियो से। तो आपको क्या करना है ना, आपको ओनली 1000 रुपए का मंथली एसआईपी को स्टार्ट करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि मार्केट में तो बहुत सारे mutual fund स्कीम्स है, तो आपको कौन सा स्कीम में इन्वेस्ट करना है। तो मैं आपको बता दूं कि ज्यादातर लोग आपको सजेस्ट करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए मिड कैप, मल्टी कैप या स्मॉल कैप फंड को। लेकिन मेरा मानना है कि अगर आप सेफली इन्वेस्ट करना चाहते हो, आप लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो आपको हमेशा चूज करना चाहिए लार्ज कैप या ब्लू चिप फंड या तो फिर इंडेक्स फंड, क्योंकि हमारे देश का जो इकोनॉमी है उसको चलाने वाला हमेशा देश का जो बड़ा 20 लार्ज कैप कंपनी है वही हमारे देश का इकोनॉमी को चलाते हैं। तो आपको हमेशा चूज करना चाहिए लार्ज कैप या इंडेक्स फंड, एंड आपको फिलहाल मिड कैप, मल्टी कैप या स्मॉल कैप फंड को अवॉइड करना चाहिए। लार्ज कैप या तो फिर इंडेक्स फंड का कैटेगरी में आपको बहुत सारा फंड मिलेंगे। ऐसे में आप Axis blue chip, Mirae Asset large cap, SBI blue chip या तो फिर इंडेक्स फंड का कैटेगरी में आप UTI Nifty 50 index fund को भी चूज कर सकते हो। तो आपको क्या करना है ना, आपको सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपए का मंथली एसआईपी स्टार्ट करना है एंड आपको क्या करना है, एसआईपी को हर साल 10% टॉप अप करना है। तो टॉप अप क्या होता है ना, हर साल जब आप अपने एसआईपी का अमाउंट को इंक्रीज करते जाते हैं तो उसी को कहा जाता है एसआईपी को टॉप अप करना। तो चलिए देख लेते हैं एक टेबल से कि आपका एसआईपी अमाउंट कौन सा साल में कितना होने वाला है। तो पहला साल में जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे फर्स्ट ईयर में आपका मंथली एसआईपी होगा 1000 रुपए, सेकेंड ईयर में 1100 रुपए, थर्ड ईयर में 1200 रुपए एंड फोर्थ ईयर में 1300 रुपए। ऐसा करके हर साल आपका जो एसआईपी का अमाउंट है वो 100 रुपए करके बढ़ते जाएंगे, क्योंकि जब जब जो है साल बीतते जाता है हमारा जो अर्निंग है वो भी इंक्रीज होते जाता है। चाहे आप एक जो है सैलरी आपको मिलता है, चाहे आप बिजनेस करते हो, हर एक सेक्टर में अर्निंग जो है हर साल बढ़ते जाता है। इसलिए आपको एम करना चाहिए कि हर साल मिनिमम 100 रुपए करके आपको अपना एसआईपी अमाउंट को तो जरूर बढ़ाना चाहिए। तो अब हम मान के चलते हैं कि आपको 15% का एक्सपेक्टेड एनुअल रिटर्न मिलेगा। इससे ज्यादा भी आपको मिल सकता है, लेकिन हम ओनली मान रहे हैं कि आपको 15% का एनुअल रिटर्न यहां से मिलेगा लॉन्ग टर्म में। तो कितना पैसा आप इससे बना पाओगे, चलिए कैलकुलेट करके देखते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें, अगर सिर्फ और सिर्फ 5 साल के लिए आप जो है निवेश करते हो 1000 रुपए करके एंड हर साल 10% करके अगर आप टॉप अप करते हो अपने एसआईपी अमाउंट का, तो आपका जो टोटल वेल्थ है वो क्रिएट होता है 1,04,970 रुपए का। एंड अगर आप 10 साल के साल के लिए निवेश करते हो तो टोटल वेल्थ क्रिएट होता है लगभग 3,71,000 रुपए का। अगर आप 20 साल के लिए भी निवेश करते हो तो टोटल वेल्थ क्रिएट होता है 22,96,000 रुपए तक का। एंड अगर आप 30 सालों के लिए निवेश करते हो तो आपका टोटल वेल्थ हो जाता है 1 करोड़ से भी ज्यादा, यानी टोटल 1 करोड़ 11 लाख रुपए का आसपास एक्सपेक्टेड आप मान के चल सकते हो। तो आप ही सोच सकते हो सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपए का एसआईपी को करके आप जो है 30 सालों में 1 करोड़ रुपए का आपका जो वेल्थ है उसे आप अचीव कर सकते हो। अब आप में से बहुत कोई कहेंगे कि 20-30 साल तो बहुत ही ज्यादा समय है, आपको कम टाइम में जो है ज्यादा पैसा कमाना है। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने पहले ही आपको दो रूल्स बताया, एक है पेशेंस, दो है कंसिस्टेंसी। ये दोनों आपके अंदर है तो ही आप जो है लंबे टाइम पे एक अच्छा अमाउंट को क्रिएट कर सकते हो। मैंने पहले आपको बताया कि आपको क्या करना है ना, आपको पैसा का पेड़ को कैसे लगाना है ये सीखना है। तो ऐसे अगर आप एक नॉर्मल पेड़ को लगाते हो उससे पहले आपको छोटा सा एक पौधा को लगाना पड़ता है, उसका देखभाल करना पड़ता है, पानी देना पड़ता है एंड लंबे टाइम के बाद उससे आपको फल मिलता है। एंड उसी तरह अगर आप फाइनेंशियल फ्रीडम भी पाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपका जितने भी बुरे आदत है, आपका जो बैड एक्सपेंसेस है उसे आपको थोड़ा सा कम करना होगा एंड उसके बाद ही आपको फाइनेंशियल फ्रीडम मिलेंगे। जो पेड़ आप लगाएंगे उससे आपको पैसा मिलेंगे। एंड दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो दो रूल्स का बारे में मैंने आपको बताया, पेशेंस और कंसिस्टेंसी, इन्हें फॉलो करना उतना भी आसान नहीं है, क्योंकि दुनिया में हजारों लोगों में से बस गिने चुने कुछ लोग ही ये रूल्स को फॉलो कर पाते हैं एंड गिने चुने कुछ लोग ही अपने लाइफ में सक्सेसफुल होते हैं, उन्हें फाइनेंशियल फ्रीडम मिलते हैं। एंड मैं आपको बता दूं कि आप में से बहुत कोई लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि 30 साल का बाद आप में से बहुत लोग इस दुनिया में शायद रहेंगे नहीं, या तो फिर आप बूढ़े हो जाएंगे, तो आप जो पैसा क्रिएट करेंगे शायद आप उसे यूज ही नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि हम में से जितने भी लोग जितने भी पैसा कमाते हैं उनमें से सिर्फ और सिर्फ 10% पैसा ही खुद यूज करते हैं एंड बाकी का 90% पैसा हम यूज करते हैं, हम खर्च करते हैं दूसरे के लिए या हमारे फैमिली के लिए। तो जो पैसा या जो वेल्थ आप बनाएंगे तो हो सकता है उससे अपना आपका जो फैमिली है वो सिक्योर हो जाए, उनको फाइनेंशियल फ्रीडम मिल जाए। या तो फिर जब आप काम नहीं कर पाएंगे उस टाइम पे ये जो वेल्थ है इसे यूज करके आप बहुत ही इजीली हंसते खेलते अपना जो बाकी का जिंदगी है उसे गुजार पाए। एंड आप याद रखिए, आपको मैंने सिर्फ और सिर्फ सजेस्ट किया 1000 रुपए का SIP को स्टार्ट करने के लिए। आप अगर इस अमाउंट को बढ़ाएंगे, एटलीस्ट आप 2000 रुपए भी करेंगे अपने बाकी जितना भी बैड एक्सपेंसेस है उसे कम करके, तो आपका जो गोल्स है वो आप और भी बहुत जल्दी अपने गोल्स को अचीव कर लेंगे। तो दोस्तों होपफुली आज का वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है, आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है। एंड आप अगर mutual fund में SIP को स्टार्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको groww app का लिंक मिल जाएंगे, जहां से बहुत ही इजीली आप SIP में इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो। वीडियो को अगर अच्छा लगे एक लाइक आप जरूर कर देना, चैनल में अगर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।